यूपी के सीम योगी आदितनाथ आज कहा करेंगे चुनाप रचार बरेली रोडशो में ग्रिह मंत्री अमित्षा ने अखिलेश को लेकर क्या कहा है समाजवादी पार्टी के मलसी पुषपरा जैन पर आईटी विभाग की जाज जारी है और ओम प्रकाश राजबट ने क्या विभादित बयान दिया है देश में जारी राजमिति घमसान से जोड़ी एहम खबरों को देखिए टॉप नाइन सियासी संग्रा केंद्री ग्रह मंत्री अमेशा यूपी के बरेली में बीजेपी की जन विश्वा से आत्रा में शामिल हुए रोडशो के दौरान ग्रह मंत्री ने स्पी अध्यक शकलेश यादव को निशाने पर लिया और कहा कि समाजवादी इतर प्रदेश में दुर्गंद फैला रहा था बकसे भर-भर कर नोट निकल रहे हैं शाह ने पूछा कि आखिर काला धन रखने वालों के खिलाफ कारवाई पर अखिलेश क्यों परिशान हो रहे है उत्तर प्रदेश में समाजवादी पाठी के MLC पुषपराज जैन पर आयकर विभाग की जांच जारी है आईटी की टीम पंपी के घर, कारखाने, पेट्रोल पंप वा कोल्ड स्टोरिज की जांच कर रही है कनोज, कानपुर और नॉइडा समेट कई जगहों पर शापे मारी की गई अस्थानी अधिकारियों को कारवाई से दूर रखा गया है आयकर विभाग की शापे मारी से यूपी की सियासत में हरकम मचा है यूपी के कनोज के एक दूसरे इत्र कारोबारी फौजान मलिक के घर पर भी इंकम टैक्स विभाग की शापे मारी जारी है IT की दो और टीमें मलिक के घर चापे मारी के लिए पहुंची इस उत्रों के हवाले से खबर है कि मलिक के हां से काफी मात्रा में सो ना मिल सकता है टीम के करीब 15 सदस्य घर के अंदर मौझूद है और चापे मारी की कारवाई कर रहे हैं और कहा कि अखिलेश को गलत करने वालों पर आरोप लगाने चाहिए ना कि कानून लागू करने वाली एजन्सियों पर आरोप लगाएं इससे पहले S.P.M.L.C. पुश्पराज के हां चापे मारी मामले पर समाजवादी पार्टी अध्यक शक्हिलेश यादव ने TV9 भारत वर्ष से बातचीत में कहा कि समाजवादी पार्टी के लोगों को डराने की कोशिश हो रही है दिल्ली से लखनव तक बीजेपी का प्रोपगेंडा चल रहा है अखिलेश ने बीजेपी पर सेंट्रल एजन्सियों की दो रूपियों कारोप लगाया और चुनाव आयोग से सियासी बदलाखोरी के लिए जारी चापे मारी पर रोख लगाने की मांग की यूपी के हर दोई जिले में बीजेपी हुआ मोर्चे के समेलन में पहुँचे कन्नौ से बीजेपी सांसर सुबरत पाठक ने समाजवादी पार्टी पर हमला किया और कहा कि वंशवादी और परिवारवादी राजनीती हमारे भविशी के लिए संकट है इसके अलावा उन्होंने कहा कि एजंसिया कारवाई कर रही है तो अखिलेश की उनाराज हो रहे है सुहल देव भारतिय समाज पार्टी के अध्यक शोम प्रकाश राजभर ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है ताजबर जानपूर के शागंज विधानसभा शेत्र में चुनावी जनसभा को संबोधित कर रहे थे पूर्व क्रिगेटर विरेंद्र सहवाग की बहन अंजु सहवागाम आदमी पार्टी में शामिल हो गई है पार्टी के राष्टिय महासाचीव पंकच गुपता और विधायक सोमनाद भारती ने शुकरवार को उन्हें पार्टी के मुख्याले में सदस्यता अग्रहन करवाई अंजु 2012 में कॉंग्रिस के टिकट पर दक्षिर पुरी एक्स्टेंशन वर्ट से एमसेडी का चुनाव चीच चुकी है